जो सीचाई से जुड़ी परियोजनाओं में योगदान देंगी उसके लिए सरकार मदद पहुँचाएगा कोसी के आसपास आने वाली बाड और उसके आसपास के इलाकों में सीचाई की समस्या को हल करने के लिए नई स्कीम के बारे में सोचा जाएगा और उसके लिए अलग से प्रावधान किया जाएगा हम आसाम को भी बाड से होने वाली समस्याओं से ने पटने के लिए अलग से मदद पहुचाएगे हिमाचल प्रदेश में भी पिछले साल बाड की वज़े से बहुत ज्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा था सरकार मल्टी लेटरल डेवलाप्मेंट असिस्टेंस के जरिये हिमाचल प्रदेश को भी जो नुकसान हुआ है आधार भूत से मरचना के तौर पर इंफरस्रक्चर के तौर पर उसको मदद पहुचाई जाएगी ताकि उसका विकास किया जा सके उत्राखंड में भी बादल फटने की वजह से और लैंड स्लाइट की वजह से जो नुकसान हुआ उसके लिए भी सरकार अतरिक प्रावधान करेगी और उत्राखंड सरकार को भी मदद पहुचाईगी लैंड स्लाइट्स की वज़े से उत्राखंड को होने वाले नुकसान में सरकार मदद पहुंचाएगा। परिटन के क्षेत्र में सरकार चाहती है कि और ज्यादा बढ़ावा दिया जाए। तेंपल को और ज्यादा बढ़ावा देने के लिए मां बोधी टेंपल कॉरिडर को समर्थन किया जाएगा। जाएगा जाएगा जाएगा। एहमियत बहुत ज्यादा है। जाएगा जाएगा। और नालंदा विश्विद्याले को भी बढ़ावा देने के लिए सरकार एहम स्कीम लागू करेगा। जाएगा। आएगा जाएगा। उडिसा में भी परटन को बढ़ावा देने के लिए सरकार मदद देगी जिससे वहां के भीज वहां के परटन क्षेतर, वहां के मंदर इन तमाम क्षेतरों को वरतन के दृष्टी से बढ़ावा दिया जा सके और मदद पहुंचाई जा सके for basic research and prototype development. Further, we will set up a mechanism for spurring private sector-driven research and innovation at commercial scale with a financing pool of 1 lakh crore rupees in line with the announcement in the interim budget. Space economy. Space economy. We have continued interest on expanding the space economy by five times in the next ten years, a venture capital fund of 1,000 crore rupees will be set up. Priority nine, next generation reforms. Economic policy framework. We will formulate an economic policy framework. and set the scope of the next generation of reforms for facilitating employment opportunities and sustaining high growth.